आज हम सब भारतीयों के लिए बहुत ही खुशी व गर्व का दिन है। गर्व का दिन इसलिए क्योंकि कोरोना से छुटकारा पाने के लिए एक नहीं बल्कि दो दो वैक्सीन की सौगात हमें मिल चुकी है। आज हमारे भारतीय ड्रग कंट्रोलर मतलब drug controller general of India जिसको हम डीसीजीआई कहते हैं, ने कोविशील्ड व कोवैक्सीन को आपातकालीन यानी इमरजेंसी यूज़ के लिए मंजूरी दे दी है। इसी के साथ भारत में अगले हफ्ते से वैक्सीनेशन की प्रक्रिया मतलब वैक्सीनेशन शुरू हो जाएगा। इसमें कोविशील्ड जिसको कि भारत की सीरम इंस्टीट्यूट और ऑक्सफोर्ड की एस्ट्राजेनेका ने मिलकर तैयार किया है, कोवैक्सीन जिसको कि भारत बायोटेक और आईसीएमआर मतलब Indian council of medical research ने मिलकर बनाया है, जो कि पूर्णतः स्वदेशी वैक्सीन है। और ये दोनों ही वैक्सीन वैज्ञानिकों और डॉक्टरों के अनुसार 110 परसेंट सुरक्षित है। दोनों ही वैक्सीन को भारत के दूर दराज वाले जगहों पर आसानी से पहुंचाया जा सकता है, क्योंकि इन्हें दो से आठ डिग्री टेम्परेचर पर सुरक्षित रखा जा सकता है। यहाँ मैं आपका एक डाउट और क्लियर करना चाहता हूँ कि ये जो दोनों वैक्सीन है वो कोरोना के जो नया स्ट्रेन जो कि अभी इंग्लैंड में देखने को मिला है और अब उसके भारत में भी कुछ पेशेंट है, तो ये जो वैक्सीन दोनों वैक्सीन है वो कोरोना के नए स्ट्रेन के लिए भी कारगर साबित होगी। लेकिन इसी के साथ आपको एक सावधानी भी रखनी होगी कि वैक्सीन लगने के बाद भी कम से कम एक से डेढ़ महीने तक आपको मास्क पहनना होगा, रेगुलर सैनिटाइज का यूज़ करना होगा और सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन करना ज़रूरी होगा, क्योंकि वैक्सीनेशन के दो डोज होंगे जो कि 28 दिन के गैप से दिए जाएंगे और उसके 18 दिन बाद शरीर में एंटीबॉडीज़ बनना शुरू होती है। इसलिए कम से कम एक से डेढ़ महीने तक आपको अपने आप को सुरक्षित रखना है। मतलब इन सभी चीज़ों का आपको यूज़ करना है, सोशल डिस्टेंसिंग का, सैनिटाइजिंग, सैनिटाइज़र का और मास्क का। तो चलिए इसी के साथ आप रहिए सुरक्षित और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।